Welcome friends, सभी स्टूडेंट्स को Meezag Academy की तरफ से नमस्कार और Meezag Academy की तरफ सभी का स्वागत है। आज हम कांस्टेबल भर्ती एग्ज़ाम के अंदर एक नए सब्जेक्ट, एक नए विषय को सम्मिलित जो किया गया है उसके बारे में एक परिचयात्मक अध्ययन है वो शुरू करते हैं और उसके बाद इस अध्ययन को आगे बढ़ाएंगे और विस्तारात्मक रूप से देखेंगे। और अध्ययन के बाद इस पर, इस सब्जेक्ट से जैसे कि एग्ज़ाम पैटर्न ये कहता है कि इसमें आपको 10 प्रश्न पूछे जाएंगे। टोटल जो आपका 150 क्वेश्चंस का आपका पेपर होगा कांस्टेबल भर्ती का, और उसमें जो, जो सभी कैटेगरी के लोग, चाहे वो कौन सी भी कोई भी श्रेणी है, तो उनके लिए 10 प्रश्न हैं वो पूछे जाएंगे। और 10 प्रश्नों में आपके हर एक प्रश्न आधे मार्क्स का है, यानी कि आपको 5 नंबर के 10 सवाल पूछे जाएंगे। और ये एक हालांकि बहुत छोटा सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट का आपको नाम पता है, महिलाओं और बच्चों के विरुद्ध अपराध। तो ये एक छोटा सा सब्जेक्ट है और इसको शामिल किया गया है। तो इस सब्जेक्ट से जो आने वाले प्रश्न हैं उनको, जैसे ये सब्जेक्ट है तो इसको अगर हम ज़्यादा विस्तृत रूप नहीं देंगे, क्योंकि आपको इसको सिर्फ टू the point वहीं तक आपको प्रैक्टिस करनी है जहाँ तक इसके प्रश्न बनते हैं। हालांकि अगर इसका एक ज्ञान प्राप्त किया जाए तो ये सब्जेक्ट एक बहुत ही बड़ा विस्तृत सब्जेक्ट है, क्योंकि इसकी कोई सीमा यानी बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। क्योंकि ये जब से मान लिया कि जो प्रकृति बनी है तो तब से अपराध ने हर जगह अपनी जगह बनाई है। तो अपराध और अपराध को अगर आप तब से लेकर अगर अध्ययन करेंगे तो आप इसको इतना समय नहीं दे पाएंगे। हमें एग्जैक्टली उस जो भाग को टच करना है जिनसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, यानी एक एग्ज़ाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन करना है। हमें उन बातों को छोड़ देना है जो एग्ज़ाम में नहीं पूछी जाएगी। हमें इतना ज्ञानवर्धन नहीं करना, ठीक है। तो ज्ञानवर्धन से मैक्सिमम बचे और टू the point सिर्फ वहाँ तक अपने आप को ले जाए जहाँ तक आपको मार्क्स अर्न करना है। आपको मैक्सिमम 10 में से 10 सवाल आपको राइट करने हैं। तो सवाल राइट करना आपको, अभी आप कंपटीशन तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना। ज्ञानार्जन करना एक अलग चीज़ होती है और आपको एक एग्ज़ाम फाइट करना और उसको पार करना एक अलग चीज़ होती है। तो एग्ज़ाम में पार करने के लिए एक आपकी सही रणनीति होनी चाहिए, एक सटीक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। तो उस स्ट्रेटेजी के क्रम में हम आप लोगों को वहाँ तक धीरे धीरे प्रयास करके ले जाएंगे और आपको इस इसी सब्जेक्ट को एक छोटा सा रूप में आपको आपके समक्ष प्रस्तुत करेंगे। और ज़्यादा नहीं है, आपको समझिए कि पंद्रह इसके पूरे लेसन होंगे एक एक घंटे के, विद इन फिफ्टीन आवर्स, पंद्रह घंटे के अंदर आपको इसका कंप्लीट करवा देंगे। और ये पंद्रह घंटे आप रोज़ के भले एक घंटा आप स्टडी करोगे तो विद इन फिफ्टीन डेज आपको पंद्रह दिन का एक घंटा, रोज़ाना एक घंटे का कोर्स है और आप इजीली इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट फिफ्टीन डेज आप रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है ना। पढ़ते जाइए पढ़ते जाइए, जब एग्ज़ाम होता है तब तक, और सवाल सिर्फ हम वही बनाएंगे जो आपके एग्ज़ाम में आएंगे, ठीक है ना। यानी ये बहुत ही महत्वपूर्ण है एक विषय और इसके दस क्वेश्चन है, आपको किसी भी वजह से छोड़ने नहीं है। सब्जेक्ट और जो भी सिलेबस का जो पार्ट है जो आपके एग्ज़ाम के अंदर आता है, भले उसके दो ही प्रश्न आए लेकिन उसको मिस नहीं करना है, चाहे वो इजी हो या हार्ड हो। तो आइए सब्जेक्ट की शुरुआत करते हैं। महिलाओं और बच्चों के विरुद्ध अपराध, crimes against women and children. देखिए हिंदी और इंग्लिश दोनों प्रकार के माध्यम के बच्चों के लिए ये एक सिमल्टेनियस क्लास है और इसी क्लास के जरिए हम दोनों प्रकार के बच्चों को एजुकेट करना चाहते हैं। Our, our so subject is crimes against women and children. तो महिलाओं और बालकों के विरुद्ध जो अधिकार है, तो एक तो पहले सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि इस, इस बार ये जो सब्जेक्ट है वो क्यों चूज़ किया गया या क्यों ऐड किया गया, मतलब इसकी ऑब्जेक्टिव्स क्या है, उद्देश्य क्या है। तो इसका उद्देश्य ये है कि जो पुलिस बल की अलग-अलग जो यूनिट्स है उसके अंदर जो कर्मी भर्ती होंगे, तो उन भर्ती होने वाले जो कर्मी हैं उनको महिला और बाल जो अपराध है, जो कानून है और इस कानून से संबंधित जो कानूनी प्रावधान है और उनका जो इम्प्लीमेंटेशन किस तरह कानून है और उसका जो लागू करना, ये पुलिस और पुलिस जो प्रशासन है उनकी इसमें भूमिका कैसी है। Role of what, role of police and administ-, police administration to implement the law about what, about crimes against women and children. जो महिला और बच्चों के विरुद्ध जो अपराध होते हैं उन अपराधों को लेकर जो कानूनी प्रावधान है, जो कानून बने हैं, तो उन कानून को इम्प्लीमेंट करना, ये चीज़ें सब जो आपको जानना ज़रूरी है कि पुलिस और पुलिस प्रशासन ये इसको किस रूप में देखता है और किस रूप में उसका अमलीकरण करता है। तो ये आप में जो नए जो भर्ती होने वाले जो कर्मी हैं उनमें इस आ, इसका एक दिमाग में एक कंसेप्ट बैठे कि वाकई ये सब्जेक्ट है वो हमारे उनके लिए जो नए नई टीम के रूप में जो भर्ती होंगे उनके लिए ये सब्जेक्ट ज़रूरी क्यों है। उनको ये जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कल वो इस विभाग के एक हिस्सा होंगे, तो उनको ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि पुलिस और पुलिस प्रशासन इस जो बहुत एक सेंसिटिव सब्जेक्ट है, जो महिला और समाज का सबसे एक कमज़ोर तबका माना जाता है, तो इसके प्रति पुलिस और पुलिस प्रशासन है वो कितना सेंसिटिव रहता है कानूनों की पालना करवाने में। तो यही इसमें जो पहले पेज में आपको इसका ऑब्जेक्टिव दे रखा है। अगला देखिए, अगला बताया वायलेंस, हिंसा। तो आपको इससे पहले हाँ, तो आपको इससे पहले ये जानना जरूरी है कि हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो है क्राइम। क्राइम जिसको आप कहते हैं अपराध। अपराध क्या होता है, मतलब आपको इसे एक सिंपली सिंपल टर्म्स में अपने आप को एक समझना है कि अपराध क्या होता है, ठीक है। तो अपराध को या क्राइम को आप किस रूप में डिफाइन कर सकते हैं, अपराध किस चीज़ को मानते हैं। तो आ, कोई भी आप यूँ समझिए कि एक इंडिविजुअल के विरुद्ध, यानी एक व्यक्ति के विरुद्ध, एक ग्रुप के विरुद्ध, एक समूह के विरुद्ध, एक कम्युनिटी के विरुद्ध, एक समुदाय के विरुद्ध या समाज के जो भी जो रूल्स और रेगुलेशंस, जो नियमावली, जो उनके जो आ, समाज के जो आ, जो आ, आप नियमावली कह सकते हैं, उनके जो नॉर्म्स कह सकते हैं, समाज का जो भी एक ढांचा बना हुआ है, जो नियमावली, उसके अकॉर्डिंग अगर मान लिया कोई भी उस पर कोई चोट करता है या उसके अकॉर्डिंग नहीं चलता है और किसी भी रूप में उस पर अगर वो उस उस पर अगर चोट करे, उस पर अगर भावनात्मक रूप हो या शारीरिक रूप से हो, अगर कोई भी ऐसी एक्टिविटी या ऐसा क्रियाकलाप करता है जिसको समाज सही नहीं पाता, समाज के नज़र में लगता है कि ये गलत किया गया, तो ऐसे जो कार्य, ऐसे सभी कार्य जिनसे ऐसा लगता है कि जो जानबूझ के मान लिया कि काम किया गया, क्या किया गया, जानबूझ के काम किया गया जो समाज विरोधी हो और समाज के जो निर्धारित जो आचरण बनाए हुए हैं, समाज ने जो निर्धारित नियमावली बनाई है, तो ऐसे समाज विरोधी जो कृत्य है, जो आपकी एक्टिविटी अगेंस्ट सोसाइटीज़, सोसाइटीज़ के जो नॉर्म्स है, रेगुलेशंस है, जिनके आपके जो आचरण बना रखे, तो उनके विरुद्ध अगर कोई भी जानबूझ के किया गया ऐसा कृत्य, ऐसी एक्टिविटी है, वो आप उसको अपराध में लेंगे। तो ये तो आपका है अपराध। तो अपराध को या जिसको आप क्राइम को कह सकते हैं कि एक सिंपली एक छोटे सी छोटा एक्ट जो आपका एक्ट है वो भी एक अपराध में शामिल हो सकता है, ठीक है ना। समाज का कोई भी आपका छोटे से छोटा एक्ट है वो भी एक अपराध है। अपराध आपका जानबूझ के किया गया अपराध आप फिजिकली भी कर सकते हैं और अपराध आप मेंटली यानी कि मन से भी अपराध कर सकते हैं, यानी आप मन और शरीर दोनों से आप अपराध कर सकते हैं। तो दोनों से अपराध ना हो, हमें अपने आचरण को अपने आचरण को काबू में रखना चाहिए और हमारे इस आचरण से समाज के जो भी नियम बने हुए वो किसी भी तरह से विघटित ना हो या उन पे कोई आंच ना आए, उन पे कोई असर या उसको कोई प्रभाव ना पड़े, तो हम ये मानेंगे कि हम समाज के बने हुए आचरण, बने हुए नियम का पालन कर रहे हैं। और जैसे आ, कोई भी जैसे फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, तो जिस तरह जैसे हमारा एक, एक मूल कर्तव्य होता है, हम कर्तव्यों से भटक के उन कर्तव्यों के विमुख जाके कोई भी कृत्य करते हैं तो वो आपका अपराध की श्रेणी में आएगा। अब एक होता है वायलेंस यानी हिंसा।
एक टर्म है आपकी वायोलेंस। वायोलेंस जिसको आप हिंसा कहते हैं। तो अपराध आपको ये समझा दिया कि ये काम जानबूझ के किया जाता है, आपको सब पता है कि ये एक अपराध है, मैं ये करने जा रहा हूँ, मतलब जानबूझ के अपराधी जो भी है, जो इस कृत्य को कर रहा है वो अनजाने में नहीं होता है, ठीक है ना। अपराध डेफिनेटली उसके मन और मस्तिष्क में है कि मैं गलत करने जा रहा हूँ, लाइक that. अब एक नेक्स्ट टर्म आप देख लें, वो है आपका हिंसा यानी वायलेंस। तो वायलेंस किस प्रकार से आपका जो अपराध से लिंक्ड है, यानी इसका अपराध से क्या संबंध है और किन घटनाओं को आप वायलेंस में लेते हैं। तो वायोलेंस यानी कि हिंसा, हिंसा में क्या होता है कि इसमें आप यूँ समझें कि ये भी एक जानबूझ के किया गया एक्ट होता है और जानबूझ के किए गए एक्ट, ये आप इसमें आपका एक फोर्स, एक आपकी जो शक्ति का प्रदर्शन होता है, ठीक है ना, जो बल बलपूर्वक, इसको आप यूँ कह सकते हैं कि आपने जो आपकी जो हिंसा वायलेंस है वो जानबूझ के की जाती है, लेकिन इसमें मानसिक या शारीरिक चोट पहुंचाई जाती है। दोनों प्रकार की चोट हो सकती है आपकी, जो मेंटल, जो मेंटली जो आप किसी को आ, मन से आप किसी को चोट पहुंचा सकते हो, आप उसको शरीर, शरीर के चोट, शरीर के ऊपर चोट पहुंचा सकते हो। तो ये जो दोनों आप जिस प्रकार की जो घटनाओं को ले रहे हैं, मानसिक और शारीरिक, तो दोनों प्रकार के, और इनमें अगर बल का, इनमें अगर शक्ति का प्रयोग हो और उसके ज़रिए आपने उसको मान लिया कि चोट पहुंचाई है और उनके मन को या उसके शरीर को चोटिल किया है, तो ये भी एक प्रकार का हिंसा है जिसको आप वायलेंस कह सकते हैं। तो वायलेंस मतलब कि बलपूर्वक आप किसी भी जो व्यक्ति या व्यक्ति का समूह या जो कम्युनिटी है उस पूरे समुदाय को आप बलपूर्वक फोर्सफुली, बाई फोर्स, यानी फोर्सफुली आप उसको क्या करते हैं, आपको हार्म, उसको आप हार्म करते हैं, उसको आप चोट पहुंचाते हैं। तो ऐसा कृत्य आपका वायलेंस में होगा। लेकिन वायलेंस भी अपने आप में एक क्राइम होता है। क्राइम एक बहुत ही बड़ी टर्म है, ठीक है ना। क्राइम आपके वायलेंट भी होते हैं, क्राइम क्या होता है, वायलेंट भी होता है, और क्राइम आपके नॉन वायलेंट भी होते हैं। मतलब हिंसक जो कृत्य होते हैं और अहिंसक कृत्य, दोनों ही आपके हिंसक और अहिंसक, हिंसक कृत्य और अहिंसक कृत्य दोनों ही प्रकार के जो कृत्य है वो आपके क्राइम में आते हैं। हिंसक कृत्य और अहिंसक मतलब जो वायलेंट आपके एक्शंस हैं और नॉन वायलेंट, लेकिन अपराध में ये दोनों आते हैं। तो अपराध एक बिग टर्म है, क्राइम क्राइम जिसको आप अपराध कह रहे हैं, तो अपराध एक बड़ी टर्म है, ठीक है ना। अपराध क्या है? अपराध एक बड़ी टर्म है। और ये जो वायलेंट एंड नॉन वायलेंट आपके जो एक्शन है, आपकी जो एक्टिविटी, आपके जो क्रियाकलाप है, ये इस बहुत बड़ी टर्म के अंडर में आते हैं। तो ये चीज़ आपने देख लिया कि कुछ लोग ये समझते हैं कि हिंसा एक अलग चीज़ है और अपराध अलग चीज़ है, ठीक है ना। वो they are not, they can't link it, इसको वो लिंक नहीं कर पा रहे हैं, इनमें क्या रिलेशन है, क्या संबंध है। तो आप इसको ये समझ सकते हैं कि अपराध, हिंसा भी एक अपराध का एक फियर्स फॉर्म है, एक भयंकर रूप है, ठीक है ना। इसीलिए गांधी जी ने हमेशा पूरे देश को यही, पूरे विश्व को यही संदेश दिया अहिंसा का। गांधी जी ने हमेशा अहिंसा का पालन किया और ख़ुद वो कभी हिंसक अपने जीवन में कभी हिंसक नहीं हुए। भले ही अंग्रेज़ों ने उन पे कितनी ही लाठियां बरसाई, लेकिन उन्होंने वो एक सहनशीलता दिखाई, एक, एक जो अपनी जो संघर्ष शक्ति है उसका जो प्रदर्शन किया कि किस तरह वो अंग्रेज़ों से लाठियां खा लेते थे, लेकिन उनको गुस्सा नहीं आता था, उनके गुस्से पे उनका नियंत्रण था। और गुस्सा ही हिंसा में, हिंसा को बदलता है, गुस्सा ही हिंसा का कारण बनता है, ठीक है। तो जो आपका एंगर है वो it becomes aggressive और वो आपका क्राइम को गठित होने में मदद करता है। तो ये आपका क्या हो गया, ये एक रिलेशन हो गया कि what is the relation between crime and violence, अपराध और हिंसा में क्या संबंध है, जिसको आप समझ सकते हो कि अपराध और हिंसा को हम लोग किस रूप में ले रहे हैं। अब ये, ये एक बात समझना जरूरी है कि इसमें एक तो है सरकारी तंत्र, एक तो है आपका सरकारी तंत्र और दूसरा है सोसाइटी। दूसरा क्या है? दूसरा आपका सोसाइटी। एक आपका सरकारी तंत्र हो गया और दूसरा आपका सोसाइटी हो गया। तो ये इस कानून को जो आप महिलाओं और बालकों के विरुद्ध जो कानूनी प्रावधान है, जो मान लिया कि नई नई व्यवस्थाएं जो बनती है गवर्नमेंट की तरफ से, जो व्यवस्थाएं आती है, उन व्यवस्था और उन कानूनों को लेकर के ये जो दो प्रकार की एक दोनों मतलब इन दोनों की एक समान रूप से जिम्मेदारी होती है, लेकिन इनमें कौन कितना अपने जो जिम्मेदारी को सही ढंग से निभा पाता है और कितना कौन वो सही ढंग से नहीं निभा पाता, ये इन दोनों प्रकार की बॉडी पे डिपेंड करता है। उसमें आपका एक सरकारी सिस्टम आता है, एक सरकारी तंत्र है, और दूसरा आपका सोसाइटी का मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि ये आपका समाज है। ये क्या है? ये आपका समाज। तो समाज और सर, सरकारी तंत्र गवर्नमेंट सिस्टम, तो सिस्टम सबसे पहली जिम्मेदारी होती है सिस्टम की। सरकारी तंत्र है वो पहला इसका जिम्मेदार होता है कानून को लागू करवाने का, और सोसाइटी का भी इसमें बहुत बड़ा रोल है। समाज की भूमिका के बगैर इस कानून पे रोक नहीं लगा सकते। तो इस कानून, इस सॉरी, इस जो अपराध पे, जो जो अपराध हो रहे हैं, तो इन अपराध पे रोक जरूरी है। देखिए, अपराध होने के बाद कोई भी अगर सरकारी सिस्टम जो एक्ट होता है, लेकिन होना क्या चाहिए? होना ये चाहिए कि अपराध होने से पहले अपराध नहीं होने के लिए प्रयास करना चाहिए। तो अभी तक हमने, हम लोगों ने या पूरा देश या पूरी जो कौम है वो ये देखती हैं कि क्राइम को रोकने के लिए कोई जागरूकता जो फैलाई जानी चाहिए कि भाई इसके लिए ये कानून है, ये कानून है, कुछ आदर्श एस्टेब्लिश किए जाने चाहिए, कोई आचरण है, कोई नियम्स नॉर्म्स है वो एस्टेब्लिश हो और उसका एंड मतलब एंड तक, एंड जो यूज़र्स है या जो हम लोग, हम जो इस समाज के हिस्से हैं, हम सभी लोगों तक उस कानून की जानकारी है वो पहुंचनी चाहिए। तो क्या होता है कि दिल्ली या उसकी विधायिका कानून तो बना लेती है, लेकिन उस कानून से संबंधित जानकारी हम लोगों तक नहीं पहुंचती है। जैसे कि आपने निर्भया कांड जैसा दिल्ली का एक बहुत बड़ा कांड देखा, तो निर्भया कांड हालांकि आजकल सोशल मीडिया में काफ़ी जानकारी, लेकिन कानून के बारे में जानकारी अभी भी हमें उतनी एक परिपूर्ण जानकारी नहीं है कि ये एक रेप कांड था, एक गैंग रेप था, एक सामूहिक जो बलात्कार केस था, और सामूहिक सामूहिक बलात्कार में हम लोगों ने ये देखा कि कानून हल्का पड़ रहा था और अपराधी और अपराधी जो कम से कम दस साल तक जेल में, जेल के जो रोटी खाते रहे और उसके बाद इन्होंने ऐसा एक आचरण दिखाया कि जो कानून की जो यहाँ कोर्ट की धज्जियाँ तक उड़ा दी। तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। मतलब ये कि ये हमारी ये दोनों सिस्टम प्रॉपरली काम नहीं कर रहे और यही एक वजह है। सरकारी सिस्टम, सरकारी तंत्र, देखो सरकारी तंत्र क्या करता है कि हाँ ये ठीक है कि विधायिका कानून बनाती है, कानून बनाने के बाद जो आपकी जो कार्यकारिणी है, जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है, उस कानून का पालन करवाती है, ठीक है। लेकिन कानून क्या कोई इंसिडेंट होने के बाद ही कानून का पालन करवाना एक जिम्मेदारी मात्र रह गई है, या इससे पहले भी लोगों में एक आदर्श एक समाज बनाया जाए, एक अपराध मुक्त समाज बनाया जाए, उसके लिए हर कानून की जो जानकारी है वो फैलाई जाए, उस कानून की जो पढ़ाई है वो एक जो बच्चा मान लिया एट्थ क्लास से पहले पहले वो चीज़ें इसी कर ले या टेंथ क्लास से पहले कानून की पढ़ाई कर लेनी चाहिए, लेकिन वो कानून की पढ़ाई जो ट्वेल्थ के बाद या ग्रेजुएशन के बाद ये बच्चे देखते हैं तो फिर कानून या फिर कानून को लेकर के जागरूकता कहाँ फैलेगी। तो ये सबसे बड़ी कमी ये है कि हम लोग अपराध होने के बाद उस पर लीपापोती करते हैं या फिर न्याय दिलाने की कोशिश करते हैं, with in the court, court तक पहुंचते हैं, मुकदमे झगड़ते हैं वकीलों के मार्फत और उससे न्याय पाने की कोशिश करते हैं। लेकिन हम ये नहीं सोचते हैं कि इस अपराध को रोकने के लिए हमें सरकारी तंत्र के साथ मिल करके क्या प्रयास करने चाहिए। तो मैं यही बात कर रहा था कि यहाँ दो सिस्टम आप देख रहे हैं, एक आपका सरकारी तंत्र है, एक आपका सामाजिक स्तर पर प्रयास है। तो इसमें क्या करना चाहिए, जैसे कि सरकारी मशीनरी है, सरकारी सिस्टम जो मान लिया कि कानून, कानूनी प्रावधान है, जो किसी भी नए कानून आता है उसमें जो संशोधन के लिए अपेक्षा करे तो वो भी समाज के साथ मिल के जो सरकारी मशीनरी को काम करना चाहिए और समाज को भी जो हर प्रकार के कानून में पुलिस तंत्र है या जो आपका जो विभाग है उसके साथ जो कदम से कदम साथ में चल करके और जनता तक जागरूकता फैलानी चाहिए, कानून के बारे में जानकारी है वो शेयर करनी चाहिए। तो ये चीज़ें हो तभी अपराध को आप कम कर सकते हैं। अपराध को कम करना ही अपराध पे विजय हासिल करनी होती है। अपराध को कम करना ही अपराध पे विजय हासिल करना होता है। तो ये आपका एक जो आपका सहयोग है वो समाज की तरफ से भी सहयोग जो मिलना है वो बहुत ज़रूरी है और उसके सहयोग के बगैर कोई भी जो महिला और बालक, ये जो समाज के कमज़ोर तबका है, इस पे अपराध को रोकना मुश्किल है। और आज तक हम लोग आए दिन जो सबसे ज़्यादा अगर अपराध देखते हैं तो महिला और बालकों के प्रति देखते हैं और ये अपराध की जो संख्या है वो पूरे देश में लाखों है, लाखों संख्या में अपराध होते हैं, रोज़ के हज़ारों संख्या में अपराध होते हैं। तो अपराध रुक कहाँ रहे हैं? हाँ, तो अब आगे देखिए, अगला प्रश्न ये है, सॉरी अगली जो आपकी जो अगला टॉपिक है अभी वही चल रहा है, वायलेंस एंड वायलेंस देखिए यानी हिंसा। हिंसा को यहाँ मैंने आपके लिए नोट्स रूप में आपको समझाया है कि हिंसा यानी शारीरिक बल का उपयोग ताकि चोट, दुरुपयोग, क्षति या नष्ट हो जाए। मतलब यहाँ एक फिजिकल फोर्स, एक आपके शारीरिक बल का इसमें यूज़ होता है और इस शारीरिक बल के ज़रिए आप क्या करेंगे, सामने वाले को चोट पहुंचाएंगे, दुरुपयोग, कोई चीज़ का दुरुपयोग करेंगे, क्षति पहुंचाएंगे या उसको डिस्ट्रॉय करेंगे, नष्ट करेंगे। यही ये समझा, the use of physical forces so as to injure, abuse, damage और destroy an instance of violent treatment और प्रोसेस। मतलब ये एक हिंसक जो कृत्य आता है, ये एक वायलेंट या आपका टाइप का क्राइम है। तो वायलेंट टाइप के क्राइम में ये चीज़ होती है, इंजरी बाई और as if by distortion, infringement और प्रोफेनेशन, आउटरेज, यानी विकृति कह सकते हैं, उल्लंघन या अपवित्र द्वारा चोट या जैसे आक्रोश, आप एक एग्रेसिव ने एक आक्रोश दिखाना, आक्रोश से आप एक आपे से बाहर हो जाते हो और उसके जरिए भी एक आप जो हिंसक जो जो कृत्य है उसको अंजाम दे सकते हो। इंटेंस, टर्बुलेंट और furious and often destructive action, कैसा आपका जो कृत्य है जो तीव्र है, आपका अशांत, उग्र और अक्सर विनाशकारी, ये आपका जो कृत्य है, ये कृत्य भी एक प्रकार के खतरे की निशानी है और एक हिंसा को ये जन्म देता है, ठीक है ना। तो आपका जो स्वभाव।